हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सबी लोग चले मैं हाजर हूं अपने एक नई वीडियो के साथ जिसमें यूपिटेट 2018 की नई सीरीज में आज ये सेकींड वीडियो है भाष्या वन हिंदी की जो कि आपके यूपिटेट एक्जाम के पेपर में 30 कोशन आएंगे हिंदी से ये 2017 का पेपर है जिसमें आपको आप देखते हैं इन 30 कोशनों में से कितने कोशन कर पाते हैं इसी तरह की और वीडियो जब ये पेपर एंड हो जाएंगे तब हम एक्स्ट्रा कोशन आप लोगों के लिए लेके आएंगे जो कि यूपिटेट में आ सकते हैं तो इसी तरह की वी करने के बाद हमारी PDF आप वहां भी फ्री में पासकते हैं इस पीडियाफ को बस पांच कुरिट में आप पूरा लेसन डिवाइस कर सकते हैं और यह कोशन जो है बार बार आपके एक्जाम में रिपीट होते हैं इसलिए मैं आपको इसके बाद हम एक्स्ट्रा कोशन की सीरीज लेकर आएंगे जो कि लगबग थाउजन कोशन तक होगी जो आपके एक्साम में डेफिनेटली श्योर आएंगे ही आएंगे तो चलिए अब आपको सिक्षक बनने से कोई नहीं रोख सकता इश्री शिंगला में आगे बढ़ते हैं अपना सुपर थर्टी लेगे पार्टी क करते हुए आगे चलते हैं कोशन नंबर वन की तरफ पहरा पहला कोशन है हिंदी में निमिश शब्द का क्या प्रयाय है मतलब इसका मतलब क्या है निमिश शब्द का ब्रकाश चंद्र पून या शण तो इसा करेक्ट आंसर है शण कोशन नंबर टू मुझ से उठा नहीं ग जिसकी पूर्व से कोई आशा न हो के लिए एक शब्द कौन सा है इंबे से प्रत्याश्या अ प्रत्याश्यत, अ परीमे या अनाहूत जिससे पूर्व में कोई आशा ना हो तो इसको करेक्ट आंसर है अ प्रत्याशित Q4. गौधूं शब्द का तर्भों क्या होगा इनमें से? गेहूं, गाय, गोबर या गोधन? तो correct answer है गेहूं Q5. निश कपट शब्द का संदी विच्छेद क्या है इनमें? निश प्लस कपट, निश प्लस कपट, नी प्लस कपट या निश प्लस कपट तो correct answer है निश विसर्ग लगा हुआ है नी के आगे प्लस कपट Q6. निमन में से किस शब्द की वर्टनी सही है इनमें से? अनुग्रहित, अनुग्रहीत, अनुग्रहित या अनुग्राहित तो इनमें से कौन सा इस स्पेलिंग में correct लिखा हुआ है तो अनुग्रहित जो second number के लिखा हुआ है वो बिलकुल correct है Q7. अपेक्षा का विशेशन रूप क्या है इनमें से? उपेक्षा, सापेक्ष, निरपेक्ष या अपेक्षित तो इसका correct answer है अपेक्षित, उपेक्षा का विशेशन Q1. श्व ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है मूर्धा, दन, तालू या दन तालू हम इनका उपेक्षेश करते हैं तो तो अपने दातों का यूज करते हैं दन, दातों और, तालू का यूज करते हैं तो बोलừng के का तालू हो श्व निन तो इस सिह다 पेक्षित, अदियं अतियंत को आप अलग अलग कीजिए अति प्लस अंत तो इसका अति प्लस अंत इसका संदी पीछे दोगा तो अति इसका उपसर्ग और अंत इसका प्रत्य होगा कुश्य नमर्ट 17 को अर्थ क्या है इनमें से क्राणियों के पेट के घंग है परवत कशिखर है परवत के पास की भूई जर् את का मतलब लगाध का उच्छारन स्थान होता है इनमेंसे क्या नासिक के नासिका से बोला जाता है कंठ से मूर्धने या कंठ तालू दोनों से तो करेक्ट आंसर है नासिका से वड़ावा बोलते हैं तो आपकी नाक से आवाज आती है कोशन नमबर 12 चार कज मलमल में कौन सा विशेषण है संख्या वाजक गुडवाजक परिमाण वाजक या सर्वसार्व नामिक तो परिमाण वाजक इसमें विशेषण यूज होता है कोशनमार 13 सीष का तस्सम रूप क्या है तो यह तो आप सबको आता होगा शीशा, शीर्ज, सिरा या शीषक तो करेक्ट आंसर एसमें शीर्ज, शीर्ज मनने सीष चोराहा शब्द में समास है, इन में से कौन साथ कारमधार या द्वन्द, द्विगु या अभ्यव भाव तो चौराहार में द्विगु समास है जैसे कि आप लोग को पता भी होगा जहां भी कोई संख्या आती है किसी शब्द में विछेत करने में पहले संख्या आ जाए तो वो द्विगु समास कहलाता है और अगर बीच मे क्या क्या डिफ्रेंस है हम कैसे पहचान सकते हैं समासों को तो द्विगु समास चौर रहा मतलब चार राहे जहां होती है तो वो द्विगु समास के अंडर में आएगा कोशन नमर 15 आख की करक्री होना एक मुहावरा है उसका अर्थ क्या है इनमें से दोखा देना कस्ट दायक होना बहुत प्रिय होना या अप्रिय लगना तो करेक्ट आंसर इसमें कस्ट दायक होना कोशन मर 16 निम लिखित में मौखिक अभिव्यक्ती का रूप है शुद्वर् कोशन 17 हिंदी भाषा में कितनी बोलियां तो हिंदी भाषा में 15 हे 25 है अठारा बोलियां है भार्तेंदू युग में निकलने वाली पत्रिका यूग में इनमेंसे कौन सी है कविवचन सुधा लेक्रणी प्रदीप की सरस्वती माधूरी कल्पना ग्यानोद है या नवनीत क तो कौन सी पत्रिका जो भारतेंदू यूग में निकलेए थी तो करेक्टांचर एक भी वचन सुधा हिंदी प्रतिपय को भारतेंदू यूग में निकलने वाली पत्रिकाइच है क्या है इन में से लीलाधर जगुडी लीलाधर जगुडी विश्वनात प्रशात्तिवारी हरे प्रकाशुपातियाई अखिलेश तो करेक्ट आंसर है अखिलेश कोश्वनाबर ट्वेंटी पारा बरस लो कुकर जीवे अरुतेरा बरस लो जीवे सियार यह पंक्तियां किसने नर्पति नाल यह जगनिक तो करेक्ट आंसर है यह चीज़ कुश्वनबर ट्वेंटी मैं निम लिकित मेंसे किस देश में हिंदी भाशा का प्रियोग लिखने में और बोलने में किया जाता है इन में से और उस्ट्रेलिया दक्षिन अमेरिका पाकिस्तान यह मौरिशिस तो सूर्षागर किस भासा की रच्छना का लिख Six बhashya में लिखी हुई है। क्भीता किसने लिखी है। नेमलिखित में से कौन सी व्याकरण वर्तनी में शुद्ध भाषा कहलाती है साहित्तिक भाशा, प्रांजल भाशा, व्याकर्णिक भाशा या मानक भाशा तो correct answer इसका मानक भाशा Question number 25 निमलिकित में से कौन सा राशो आला कंडी के नाम से प्रशित है पृत्वी राशो, खुमान राशो, परमाल राशो, वीसल देव राशो तो correct answer इसका परमाल राशो Next question हमें एक पैसेश दिया हुए, इस पैसेश को पढ़के इसको पढ़के पूरा से आप दो मुन का टाइम लिजे, इसको पूरा पढ़िये और इसके बेश पे आप अपना answer देने की कोशिश कीजे तो मैं इसको पढ़ना पढ़ते हुए आगे बढ़ती हूँ अपना question पर आती हूँ, डायरेक्टी Question number 26 घुमककर शब्द में कौन सा प्रत्य है? अकड, अड, कड, यड़ तो correct answer है, अकड Question number 27 यह सब जो कोशन है, 27 से लेके 30 तक यह पैसेज पर डिपेंड गाते हैं, आपको अपने सोच के नहीं बताना पैसेज पढ़ेंगे, उसी में का आंसर चुपा हुआ है, तो फिर इसको ध्यान से जला देखके करिए महावीर स्वामी का जन कहा हुआ था? पावापुरी, वैशाली, कुशी नगर या पाड सोली, तो करेक्ट आंसर है, वैशाली में स्वचंद में कौन सी संधी है, व्यंजन संधी, विसर्व संधी, दीर्व संधी या गोड संधी, तो करेक्ट आंसर है, व्यंजन संधी Question number 29 महात्मा बुद्ध को अनुच्राप्त किहा, तब उनकी अवस्था कितनी थी? 12 वर्ष, 35 वर्ष ए 8 वर्ष, जब उन्होँने ध्यान प्राप्त के या बुद्वत मींज ग्यानप्राप्त के तो उनके कितने वर्ष के थे हूं तो उसका correct answer है आज सुरी हाँ आज से डिस्पले नहीं हो रहा मैं इसका answer बता दो ती इसका answer is 35 वर्ष के थे कि कोशियं no.30 को इस ग्याय था शुरुति धर्म इंभेड किसको नहीं उन्साइख जाता था जैन धर्म स्कूछ को बहुत धर्म को मुस्लिम धर्म को या वैदिक धर्म टो इसका एक धर्म सुनाता था और इसे तरह इसलिए था दूस्राइघक, साग्षियों मिला नहीं तो यहीं पर खतम होते हैं आज के सुपड 30 आशा है आपको यह पसंद आएंगे आप हमें लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को इसी तरह की और वीडियो आपके सामने हम लाते रहेंगे और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कोशन जितने ज्यादा ह हो सकेंगे हम आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे और आप इस वीडियो की पीडियाफ जरूर डाउनलोड कीजिए पीडियाफ डाउनलोड करके इसे सुबह शाम एक बाट जरूर पार्समेंट का टाइम निकालके देखे यह आपके बहुत हेल्प करी एक्साम में इससे लेटर कोशन जरूर आएंगे आपको आपको पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद